दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जिसका साइज़ है सोलह बाई सैंतीस। सोलह फीट इसकी चौड़ाई है और सैंतीस फीट इसकी लंबाई है। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। बहुत ही बेहतरीन प्लान है। अगर आप यहाँ पर कार पार्किंग भी करना चाहेंगे तो वो भी कर पाएंगे, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा चेंजमेंट आपको करना पड़ेगा। तो इसी मॉडल को पूरा डिस्कस करने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप्स का, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट और सेकेंड फ्लोर। मैं इसे पहले जूम करके आपको दिखा देता हूँ, जिसमें आपको कुछ रियलिस्टिक व्यू इसका देखने को मिल जाए। रेलिंग वगैरह आप देख रहे हो, ये ग्लासेस लगा है, ये वॉल है, ये थोड़ा डिजाइनिंग का पार्ट है, ये आपके डोर वगैरह है। तो जो आप ये ट्री देख पा रहे होंगे, इस ट्री को पहले मैं रिमूव कर दूंगा, इससे आपको और अच्छे से मैं दिखा सकूँ। तो इस ट्री को पहले मैं हटा देता हूँ। तो ये देखिए, मैंने ट्री हटा दिया। अब आपको मैं इसका पूरा डिटेल वीडियो क्रिएट करके बनाता हूँ। तो आप ये देख पा रहे हो, सबसे पहले फ्रंट की बात करें तो 16 फीट लंबाई है चौड़ाई, और लंबाई की बात करें तो यहाँ पर आपका सैंतीस फीट है। इसका ग्राउंड फर्स्ट सेकंड फ्लोर है। सबसे पहले ग्राउंड फ्लोर आपको ले चलूँगा। तो जैसे आप मैक्सिमम जूम करते हैं ग्राउंड फ्लोर, ये जूम है और यहाँ से स्लोप है, यहाँ से आप चढ़ेंगे। ये दोस्तों इसका मेन डोर है, आप देख पा रहे हो ये मेन डोर का टेक्सचर वगैरह है, जो कि आप यहाँ से एंट्री करेंगे। और ये आपका एक विंडो है जिसमें वेंटिलेशन का कोई भी प्रॉब्लम ना हो। मेन डोर से आप देखिए जूम किया है मैंने, जिससे आपको थोड़ी रियलिस्टिक चीज़ें दिखें। मेन डोर के ऊपर लगभग आपका ये जाली है दोस्तों तीन फीट का, जिसमें वेंटिलेशन की दिक्कत ना हो। इसके बाद आपको जैसे एंट्री करते हैं आपको गैलरी मिलती, इसी में आपके स्टेयर से अंदर से आप ऊपर चढ़ते हुए जाएंगे। इसके जस्ट बगल में आपको एक बेडरूम मिल जाता है, जिसमें बाहर से मैंने बताया विंडो और आगे से गैलरी से आपका डोर दिया है, जिसमें आपका ये मास्टर बेडरूम है, इसमें आप एंटर कर पाएंगे। जस्ट इसके बगल में आपका लेटरिन और बाथरूम कंबाइंड मैंने दिया है, जिसके लिए आंगन से डोर है दोस्तों। बीच में ये हॉल का हॉल टाइप का मैंने बनाया है, जहाँ पर आप सारी चीज़ें एडजस्ट कर सकते हैं। ये इसका डोर है लेटरिन और बाथरूम का। इसके बाद अगर बात करें पीछे की, तो ये आपका किचन है कॉर्नर पे, ये देख पा रहे हो ये किचन के एरिया है, जो कि डोर यहाँ से दिया है। ये आपका एक पीछे बेडरूम है, जिसके लिए मैंने डोर इधर से दिया और ये विंडो दिया है, सिर्फ वेंटिलेशन की प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर आप छत पे जो आप इसका छत पड़ेगा उस पर आप जाल रखवाएंगे, जिससे इस रूम में इस रूम में हर जगह पूरा वेंटिलेशन, धूप और आपका हवा आता रहेगा। तो ये twenty sorry sixteen cross thirty seven का हाउस प्लान है ग्राउंड फ्लोर का। अगर आप इसमें कार पार्किंग की व्यवस्था करना चाहते हो तो आपको फ्रंट वाला रूम हटाना पड़ेगा। ये पूरा रूम हटा देंगे तो आप यहाँ पर कार पार्किंग वगैरह भी कर पाएंगे। तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर। अब हम आपको ले चलते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर पर। जैसे आप इसका फर्स्ट फ्लोर आते हैं तो ये देखिएगा, इस फर्स्ट फ्लोर में आप पहले जूम करके इसका फ्रंट व्यू दिखाता हूँ। इसका फर्स्ट फ्लोर है दोस्तों। आप जैसे स्टेप्स के माध्यम से ऊपर आएंगे तो ये तो मैंने रेलिंग बना दिया है, ये वॉल है, ये आपका मैंने ग्लास लगा दिया है, यहाँ पर कांच की रेलिंग है और ये आपका थोड़ा डिजाइनिंग का पार्ट मैंने यहाँ पर डिजाइन किया है। इसके बाद आप को वही सारी चीज़ें मिलती हैं पीछे, वही बेडरूम, वही आपका किचन, वही लेटरिन बाथरूम, वही आंगन और ये बड़ा एक बेडरूम। और यहाँ पर आपको एक मैंने फ्रंट में और डोर लगाया है, जिससे आप ये जो मैंने बालकनी निकाली है तीन फीट के अप्रॉक्स, यहाँ पर आप आ सकें।
और यहाँ पर पूरा डिटेल आप देख पा रहे होंगे, जैसा कि मैंने बताया ये पूरा रेलिंग वगैरह, इसका टेक्सचर वगैरह भी आप देख लें, मैक्सिमम जूम करके मैंने बनाया है। और ये भी आप देख लें, ये पूरा आप देख पा रहे होंगे, ये ग्लासेस लगा है दोस्तों। अभी तक नीचे क्या था, जो स्टेयर्स थी वो वहाँ पर डोर था, बट डोर हटा के मैंने ग्लासेस का एक ये ट्रांसपेरेंट ग्लास लगाया, जिससे आपको ऊपर से नीचे तक देख सके। तो ये तो इसका फर्स्ट फ्लोर हो गया, सेम टू सेम जैसा कि आपने देखा। लास्ट फ्लोर की बात करें, हालांकि लास्ट फ्लोर पर मैंने कोई डिज़ाइन नहीं किया है, सिर्फ वही स्टेयर्स है जो उसी को ढक दिया है और मैंने एक गुमटी क्रिएट कर दिया है, इससे आपका बरसात का पानी ना हो और उसे बंद कर दिया। तो ये पूरा आपका डिजाइनिंग का पार्ट है, जो ग्लासेस आप देख पा रहे होंगे ये गुमटी है। और ये पूरा फ्रंट व्यू इसका रेलिंग है, थोड़ा सा डिजाइन कर दिया, चेंज कर दिया है मैंने लास्ट फ्लोर पर, दोनों तरफ आप देख पा रहे हो थोड़ा सा डिजाइनिंग में चेंज है। तो ये पूरा मॉडल था जो हमारे एक सब्सक्राइबर थे उनके कहने पर डिज़ाइन किया है। अगर आप भी कोई मॉडल क्रिएट करवाना चाहते हैं तो आप हमारी पेड सर्विस का भी यूज कर सकते हैं या फ्री सर्विस का भी यूज कर सकते हैं। आपको कमेंट करना होगा, अगर आप पेड सर्विस का यूज करते हैं तो आपको हमारे बेहतर चीज़ें मिलती हैं, आपसे बात करके आपकी रिक्वायरमेंट को समझा जाता है, सारा डिटेल आप वहाँ पर समझ सकते हैं। वीडियो जैसा भी लगा हो आप बताएं, और साथ साथ अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर लें। Thanks for watching.